नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जोहार। Beaut the heat के दीपावली स्पेशल एडिशन में आप सभी का स्वागत है। साथियों, दीपावली का त्यौहार हो और गुजिया न बने, क्या ऐसा हो सकता है? वो भी इतना सॉफ्ट और मुँह में घुल जाने वाला। तो फिर देर किस बात की, चलिए बिना देरी शुरू करते हैं आज का हमारा दीपावली स्पेशल गुजिया। साथियों, इसके लिए हमने आधा कप दरदरा पिसा हुआ काजू, एक चौथाई टेबलस्पून इलायची पाउडर, एक कप और एक चौथाई कप शक्कर, आधा कप किशमिश, आधा कप बादाम। इस कप को अच्छे से दरदरा पीस लिया है। 125 ग्राम खोआ है, आधा कप सूजी भूंजा हुआ है, एक कप और आधा कप पिसा हुआ नारियल है। आप इनकी मात्रा को अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दोस्तों, आप गुजिया को शक्कर, सूजी, इलायची पाउडर एवं ढेर सारा प्यार के साथ बनाएंगे तो भी इसका स्वाद बढ़कर आएगा। लेकिन एक बार आप मेरे हिसाब से बनाएंगे तो यकीन जानिए आप तारीफ़ किए बिना रह नहीं पाएंगे। यहाँ पर हमने गुजिया की पूरी को गूंदने के लिए एक कप पानी में एक चौथाई टेबलस्पून सेंधा नमक मिला करके अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो नॉर्मल नमक भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, नमक इस्तेमाल करने से हमारे गुजिया का स्वाद बढ़कर आएगा। उसके बाद तीन कप साफ़ किए हुए या छने हुए मैदे को इस परात में डाल लेंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं या पुराने हैं, अपना प्यार व आशीर्वाद हमारे साथ इसी तरीके से बना के रखिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमने गुजिया को माउथ वाटरिंग बनाने के लिए एक कप घी को हल्का गर्म कर लिया है। आप चाहें तो मोयन के लिए तेल या डालडा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने घी का इस्तेमाल किया है। अब हम इस हल्के गुनगुने गर्म घी को थोड़ी-थोड़ी मात्रा में मैदे के ऊपर डालेंगे और हल्के-हल्के हाथों से मिलाएंगे। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि पूरी के आटे में मोयन की मात्रा ना ही ज़्यादा होनी चाहिए ना ही कम होनी चाहिए, इसीलिए हम थोड़ा-थोड़ा इस्तेमाल करेंगे। मोयन की मात्रा कम होने से गुजिया कड़ा बनता है और मोयन की मात्रा अधिक हो जाने से गुजिया फूट जाता है और ज़्यादा तेल भी ऑब्जर्व करता है। देखिए, हमको इस तरीके से मोयन को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमारा मोयन परफेक्ट है या नहीं है, इसके लिए हम मोयन को हम इस तरीके से एक गांठ बांध लेंगे। इसका मतलब है हमारा मोयन एकदम परफेक्ट है। दोस्तों, हमने मोयन के लिए सिर्फ आधा कप घी का इस्तेमाल किया है। आधा कप घी हमने बचा लिया है। Yes, this is the perfect moyan for gujiya puri. अब चलते हैं आगे। हम एक कप पानी को इस तरीके से डाल के थोड़ा-थोड़ा गूंथ लेंगे यहाँ पे भी ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारा आटा ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए। हमें आटा वैसे ही गूँथ के तैयार करना है जिस तरीके से हम रोटी के लिए आटा गूंथ के तैयार करते हैं। दोस्तों, जब तक मैं आटा गूंद करके रेडी करती हूँ, तब तक आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने प्यारे प्यारे हाथों से प्यारे प्यारे कमेंट लिख दीजिएगा। और हाँ, यदि आप अभी तक आपके अपने चैनल ब्यूट द हीट को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिएगा। और हाँ, बेल आइकॉन को नोटिफिकेशन पाने के लिए दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपके प्यार और कमेंट और प्यार के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। दोस्तों, इस पार्ट को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि गुजिया पूरी के लिए मोयन जितना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी आटे का गूंदना भी है। तो हमारे साथ बने रहिएगा। देखिए दोस्तों, बातों ही बातों में हमारा आटा लगभग गूंद के रेडी हो गया है। यहाँ पर हमने आटे को गूंदने के लिए तीन चौथाई कप पानी का इस्तेमाल किया है, एक चौथाई कप बच गया है। ये परफेक्ट मेज़रमेंट है गुजिया पूरी के आटे के लिए। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए ढक के रख देते हैं। चलिए बाकी सामग्रियों को मिला लेते हैं। सबसे पहले सूजी और खोआ को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद सभी ड्राई फ्रूट और अंत में शक्कर और पिसा हुआ इलायची डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा मसाला या भरावन जो है वो तैयार हो गया है। उसको हम ढक करके रख देते हैं और चलिए हम आटे की तरफ आते हैं। अब गुजिया बनाना शुरू करते हैं। पाँच सात मिनट के रेस्ट के बाद हमारा आटा और नरम हो गया है। इसकी लोइयाँ बनाने से पहले इसको थोड़ा सा मिक्स और कर लेंगे। अब मैं आपके लिए चार से छः लोइयाँ बना करके तैयार कर लेती हूँ। आप चाहें तो इसके लिए किसी की मदद भी ले सकते हैं, लेकिन मैं ये काम अकेले कर रही हूँ, इसलिए थोड़ी-थोड़ी मात्रा में कर रही हूँ। दोस्तों, गुजिया बनाने के लिए आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा स्पेशल ट्रिक शेयर करने वाली हूँ जो आज तक आपको किसी भी यूट्यूबर ने नहीं बताया होगा। और हाँ, आपकी गुजिया एकदम साबुत बन के तैयार होंगी जब आप मेरे द्वारा बताए गए इस ट्रिक को फॉलो करेंगे। और इस ट्रिक को फॉलो करने से आपकी गुजिया टूटेगा भी नहीं और मसाला भी नहीं छोड़ेगा। देखिए दोस्तों, हमारा मसाला भी एकदम तैयार है। अब हम एक एक पूरी को लेंगे और हमको पूरी को एक साथ बेलना है। देखिए, हमने पूरी को बेलने के लिए ना ही आटे का इस्तेमाल किया है, ना ही तेल का इस्तेमाल किया है। हमारा पूरी जो है वो ना ही ज़्यादा मोटा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। देखिए, हमारी पूरियाँ एकदम लगभग बन के बिल के एकदम तैयार हो गई है।
दोस्तों, मेरे द्वारा बताया गया गुजिया बनाने का ये तरीका यदि आपको पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए, हमारा पूरी भी जो है वो बन के तैयार हो गया है। ना ही ज़्यादा मोटा बना है, ना ही ज़्यादा पतला बना है, एकदम परफेक्ट बना है। मैंने आप लोगों के लिए चार से छः पूरियाँ इस तरीके से बेल करके तैयार कर ली है। चलिए अब इन पूरियों में मसाला भरने की तैयारी शुरू करते हैं। गुजिया के मसाले को पूरी में भरने के लिए एक पूरी को उठाएँगे और सांचे के बीचों बीच में इस तरीके से रखेंगे। यहाँ पे भी ध्यान देने वाली बात यह है कि मसाला हमको ना ही ज़्यादा डालना है, ना ही कम डालना है। दोस्तों, इस तरीके से इतनी मेहनत करने के बाद जब आप गुजिया बना के तैयार करेंगे तो यकीन जानिए दोस्तों, आप वाह क्या बात है बोले बिना रह नहीं सकेंगे। देखिए, हमने मसाला भी डाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस कटोरी के पानी को उंगली से लेकर के इसके किनारों में ऐसे हल्के हल्के हम लगा देंगे और सांचे को इस तरीके से हम प्रेस कर देंगे। देखिए, ये है परफेक्ट तरीका गुजिया बनाने का। और मैं आपको गुजिया निकाल करके भी दिखा देती हूँ कि हमारा गुजिया थोड़ा सा भी फटा नहीं है, एकदम परफेक्ट निकला है। क्यों, सही है ना? आप लोगों के सेटिस्फेक्शन के लिए मैं एक और पूरी में मसाला डाल के दिखाती हूँ आप लोगों को। इस तरीके से पूरी को सांचे के बीचों बीच में रखना है और मसाले को डालना है। फिर पानी वाला हाथ हम लेंगे और इसके किनारों में हल्के हल्के उंगलियाँ चलाएंगे इस और उसके बाद हमारे सांचे को बंद कर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से परफेक्ट गुजिया बन के तैयार हो गया। यहाँ पे भी दोस्तों आप देखेंगे कि हमारा गुजिया थोड़ा सा भी टूटा नहीं है और मसाला भी नहीं छूटा है और इसका सबूत आपको तलते समय भी दिख जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने इसी तरीके से और भी चार छः गुजिया आप लोगों के लिए बना करके रेडी कर लिया है और तेल को भी सिम आंच में गरम करने के लिए रख दी हूँ। दोस्तों, जनहित में जारी अपने स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ ना करते हुए खाना बनाने या तलने के लिए हमेशा राइस ब्रान ऑयल का इस्तेमाल कीजिएगा। मैं हमेशा वेस्टीज का राइस ब्रान ऑयल इस्तेमाल करती हूँ जो ज़ीरो ट्रांसफैट होता है। अधिक जानकारी के लिए गूगल में सर्च कर लीजिएगा या मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। अब हम एक गुजिया को इस तरीके से डालेंगे और थोड़ी देर के बाद तेल के छींटे इस तरीके से हम गुजिया में करेंगे और थोड़ी देर के बाद उसको हल्के से इस तरीके से पलट लेंगे। यहाँ पे भी ध्यान देने वाली बात यह है कि हमको गुजिया ना ही तेज़ आंच में तलना है और ना ही कम आंच में तलना है, मीडियम हाई पे रखना है। दोस्तों, गुजिया को तलने के लिए गैस का इतना आंच परफेक्ट है।
हमको गुजिया को दोनों तरफ़ से बराबर सेंक लेना है। देखिए, ये लगभग लगभग हल्का गोल्डन फ्राई हो चुका है। हमको इससे ज़्यादा और फ्राई नहीं करना है और बाकी के बैचेस को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। गुजिया को बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्राई नहीं करेंगे, चार चार छः छः की बैच में तैयार करेंगे। देखिए दोस्तों, एकदम परफेक्ट और कितना सुंदर दिख रहा है हमारा गुजिया। क्यों? सही है ना? और देखिए, गुजिया ने थोड़ा सा भी ना ही तेल छोड़ा ही, ना ही मसाला छोड़ा है और ना ही हमारा गुजिया फटा है। अब हम बाकी के गुजिया को भी धीरे धीरे से डाल करके फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, गुजिया बनाने का ये तरीका और ट्रिक्स आज से 20 साल पहले मेरी माँ ने मेरे साथ शेयर किया था। मैं उनका तहे दिल से आभार व्यक्त करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप लोगों के लिए भी मेरे द्वारा बताया गया ये तरीका और ट्रिक्स कारगर साबित हुआ होगा। देखिए दोस्तों, हमारा गुजिया भी एक तरफ़ से सीख गया है। अब इसको धीरे धीरे हल्के हाथों से इस तरीके से पलट लेंगे और इसको भी सेम इतना ही फ्राई करना है जितना कि हमने सबसे पहले वाले गुजिया को फ्राई किया था। दोस्तों, मुझे तो गुजिया को फ्राई करते हुए ही बहुत लालच आ रहा है, तो फिर हो जाए। हम्म, रहा नहीं जा रहा है। मैं तो आप लोगों को ये भी नहीं बोल सकती कि इसको फ्राई करके ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि ये जब ये बन के निकलता है तो ज़्यादा दिन तक नहीं बचता, दो से चार दिनों में ही मेरे यहाँ ख़त्म हो जाता है। दोस्तों, बस थोड़े से इंतज़ार के बाद हमारा गुजिया भी तल के रेडी हो जाएगा। उसके बाद क्या कम बच जाएगा आपको याद है ना? मेरे खाने का और आपके द्वारा मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने का। देखिए, भूलिएगा मत। और हमारा गुजिया भी बन के तैयार हो गया है। चलिए हम निकाल लेते हैं। दोस्तों देखिए, एकदम हल्का गोल्डन ब्राउन हमने इसको फ्राई किया है और जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगला बैच भी हम इस तरीके से हम तल के निकाल लेंगे। और दोस्तों, अपने वादे के मुताबिक देखिए, हमारा तेल भी नहीं छोड़ा है गुजिया और हमारा गुजिया टूटा भी नहीं है, एकदम परफेक्ट तल के निकाला है। देखिए, राइस ब्रान ऑयल का कमाल है। और दोस्तों, आप अपना त्यौहार बहुत अच्छे से मनाइए, गुजिया भी खाइए, अपने यार दोस्तों को भी खिलाइए। दिवाली अच्छे से मनाइएगा, स्वास्थ्यपूर्वक मनाइएगा, हँसते खेलते हुए मनाइएगा। मैं चलती हूँ अपने अगले वीडियो की तरफ। तब तक के लिए स्वस्थ दिवाली, खुशी खुशी दिवाली। आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए।